हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में इंग्लिश के 30 काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे और जो भी बच्चे इस 30 प्रश्न को काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो इस प्रश्न से 10 से 15 प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला प्रश्न है कि the pace for living is written by, यहाँ पे आपको बताना है कि the pace for living is written by, यानी the pace for living किसके द्वारा लिखा गया है, तो आरसी हटचिनसन के द्वारा लिखा गया है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि who was cheating the crown merchant, यहाँ पे आपको बताना है कि क्राउन मार्चेंट से कौन चीटिंग कर रहा था, तो his nephew, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पे तीन नंबर, तीन नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि आरसी हटचिनसन वाज, यहाँ पे आपको बताना है कि आरसी हटचिनसन क्या थे, तो ये ब्रिटिश नोवेलिस्ट थे, इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि rapid movement gives you a superficial sense of, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि rapid movement gives you a superficial sense of, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ड्रामा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पे पांच नंबर, पांच नंबर प्रश्न है कि what did the author do for environmental, यहाँ पे आपको बताना है कि what did the author do for environmental, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा, बाय अ वार्निंग पीपल, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगर अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो उसे आप लोग याद करने का कोशिश कीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि who is the author of me and the ecology beats, यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे देखिए me and the ecology beats के ऑथर कौन है, ये आपको बताना है, तो जॉन लेक्साउ है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सभी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पे सात नंबर, सात नंबर प्रश्न है कि what according to the author is good for garden, यहाँ पे आपको बताना है कि what according to the author is good for garden, तो गार्डन के लिए क्या गुड है, तो कंपोस्ट गुड है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पे आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न है कि which animal miss of Mrs Greena's yard, तो यहाँ पे आपको बताना है कि which animal miss of Mrs Greena's yard, तो यहाँ पे सी ऑप्शन यानी डॉग क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये सभी प्रश्न बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे नौ नंबर, नौ नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए कि Jim found Mister Williams burnings, यहाँ पे आपको बताना है कि Jim's found Mister William burning, यहाँ पे क्या होगा इसका सही जवाब, तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। लिप्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर, दस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि when the narrator sat down write Gilu wanted to catch her, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दस नंबर की when narrator sat down to write Gilu wanted to catch her, यानी अटेंशन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर प्रश्न है कि हु हैज रिटन गिलू, यहाँ पे आपको बताना है कि गिलू किसने लिखा है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ग्यारह नंबर। यहाँ पे आपको बताना है कि हु हैज रिटन गिलू, ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए। तो ये इन, ये लेखक कौन है, तो महादेवी वर्मा है, इसे आपको याद रखना है। गिलू के लेखक कौन है, महादेवी वर्मा है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न है कि गिलू फेवरेट फूड वाज, यहाँ पे आपको बताना है कि गिलू का फेवरेट फूड क्या था, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिए गिलू का फेवरेट फूड क्या था, तो काजू था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और लास्ट में हम आपको काफी अच्छी बातें बताने वाले हैं, तो उसे आप लोग जरूर सुनिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर, तेरह नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि Gilu would inform by twittering, यहाँ पे आपको बताना है कि Gilu was inform by twittering, तो यहाँ पे देखिए चिक चिक करके इन्फॉर्म करता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौदह नंबर, चौदह नंबर यहाँ पे प्रश्न देखिए कि the colour of Gilu's eye was, यहाँ पे आपको बताना है कि गिलू का जो आई था यानी आंख था वो किस कलर का था, तो ब्लू था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर यहाँ पे प्रश्न देख लीजिए कि the raw materials of cinema is, यहाँ पे डैश इटसेल्फ, यहाँ पे आपको बताना है कि the raw material of cinema is dash itself. पंद्रह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, तो यहाँ पे डैश यानी खाली स्थान की जगह पे क्या होगा, लाइफ होगा, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सोलह नंबर, सोलह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बोर्ड एग्जाम के लिए कि in this lesson the author compare Indian films with dash films. काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि in this lesson the author compare Indian films with dash films, तो कौन सा फिल्म से कंपेयर करते हैं, तो वेस्टर्न फिल्म से कंपेयर करते हैं, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 16 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण था, तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 17 नंबर, 17 नंबर यहाँ पे प्रश्न देखिए, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए कि Aung San Suu Kyi was fighting for dash in Burma. काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है 17 नंबर कि Aung San Suu Kyi was fighting for dash in Burma, तो डेमोक्रेसी के लिए फाइट करते हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अठारह नंबर, 18 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि the Nobel prize was given to Aung San Suu Kyi, यानी यहाँ पे आपको बताना है कि the Nobel prize was given to Suu Kyi, यहाँ पे सूकी को कब नोबेल पुरस्कार दिया गया, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो 1900 यहाँ पे देखिए इक्यानवे में दिया गया, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 19 नंबर, 19 नंबर प्रश्न है कि द ओल्ड वोमेन वाज, यहाँ पे आपको बताना है कि द ओल्ड वोमेन वाज क्या थी, द ओल्ड वोमेन, तो ये क्या थी, वाइज थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 20 नंबर, 20 नंबर प्रश्न है कि the old woman house is situated outside of, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि the old woman house is situated outside of क्या होगा, यहाँ पे टाउन होगा, यानी यहाँ पे 20 का यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे देखिए 21 नंबर प्रश्न है कि in the story once upon time the woman is daughter her of, यहाँ पे आपको बताना है कि in the story once upon a time the woman is the daughter of slave, यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 22 नंबर, 22 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि Toni Morrison receive the Nobel prize in the field of, यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे देखिए टोनी मैरिसन, यहाँ पे मेरिसन, यहाँ पे देखिए receive the Nobel prize in the field of, तो लिटरेचर के क्षेत्र में इन्हें मिला था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तेईस नंबर, 23 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि Indian culture is amazing because of its, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि Indian culture is amazing because of its क्या होगा, ये तो वेटालिटी होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 24 नंबर, 24 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि who is the author of the unity of India culture, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है 24 नंबर, 24 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि who is the author of unity of Indian culture, तो हुमायूं कबीर है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 25 नंबर। 25 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि ओकल्यास मदर स्ट्रक्ट, यहाँ पे आपको बताना है कि ओकल्यास मदर स्ट्रक्ट तो क्या होगा, ओकल्या होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 26 नंबर। 26 नंबर यहाँ पे प्रश्न देखिए, ये भी काफी महत्वपूर्ण है कि two girls forget their dash and यहाँ पे देखिए बिकम अ फ्रेंड्स अगेन। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है 26 नंबर कि टू गर्ल्स फॉरगेट देयर क्या यहाँ पे भूल गई, तो यहाँ पे देखिए जेलियस भूल गई, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। Two girls forget their jealous and become a friends again, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 27 नंबर। 27 नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि what was in the yard, यहाँ पे आपको बताना है कि what was in the yard, yard में क्या था, तो डर्टी वाटर था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 28 नंबर। 28 नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि according to the poet health and यहाँ पे वर्चुअल can be found in, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि according to the poet health and virtual can be found in, तो कहां मिल सकता है, यानी यहाँ पे विलेज में, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण था, तो 28 नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 29 नंबर। 29 नंबर प्रश्न है कि the towns people do not enjoy any real, यहाँ पे बताना है कि the towns people do not enjoy any real, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है यहाँ पे 29 नंबर। तो यहाँ पे देखिए सीनरी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 30 नंबर। 30 नंबर प्रश्न है कि in the town the nightingale is, यहाँ पे आपको बताना है कि in the town the nightingale is, तो क्या होगा, म्यूट होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो ये था 30 प्रश्न। अगर इस 30 प्रश्न को आप लोग काफी अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो 10 से 15 प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है, तो इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। और ऐसे ही करके हम यहाँ पे 200 यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताने वाले हैं, तो उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। अगर 200 ऑब्जेक्टिव प्रश्न देख लीजिएगा इंग्लिश का, तो एक भी प्रश्न आपसे नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। टेक केयर एंड बाय।